Hello student, good evening to all of you. Welcome to my YouTube channel BscBioWallah. बच्चों, आपको पता ही है आपका जो नॉन कार्डेट था, इकाइनोडर्मेटा तक, इनवर्टिब्रेट सॉरी, वो हम लोगों ने अच्छे से फिनिश कर लिया था। हम लोगों ने कहाँ से पढ़ा? प्रोटोजोआ से लेके हम लोगों ने पढ़ा इकाइनोडर्मेटा तक। तो इस पेपर में आपको जो यहाँ तक था ये आपने पढ़ लिया, ठीक। अब इसके बाद आपके पेपर में दिखा दे रहे हैं आपको। देखिए, आपको आज मैं दो टाइप का सिलेबस दिखाऊंगी, ठीक ना। और उस सिलेबस में आपको दो सिलेबस है, उस सिलेबस में आपको थोड़ा सा हम कुछ चीज़ें टैली करके दिखाएंगे, उसके बाद हम लोग डिसाइड किया जाएगा क्या-क्या पढ़ना है। देखिए, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं, हमने प्रोटोजोआ से सिलेंट्रेटा पढ़ लिया है, ठीक। हमने टीनोफोरा से निमेट, निमेटोहेलमिन्थीस पढ़ लिया, एनलिडा से आर्थ्रोपोडा हम लोगों ने पढ़ लिया, मोलस्का से हेमिकार्डेटा पढ़ लिया। देखिए, एक चीज़ आप यहाँ पे नोटिस करिएगा, यहाँ पे मोलस्का में आपको लैमिनेडेंस और, और यहाँ सिस्टोसर्का, ये दो चीज़ एक्स्ट्रा पढ़ना था, ठीक। और देखिए, इस सिलेबस में जो है आपको बोला गया है पैरासिटोलॉजी पढ़ने के लिए, लेकिन आप पैरासिटोलॉजी आपने पढ़ चुका है, बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर में पैरासिटोलॉजी था, ठीक। तो इस सिलेबस में आपको पैरासिटोलॉजी पढ़ने को दिया है, लेकिन मुझे लग रहा है पैरासिटोलॉजी से एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा। फिर नेक्स्ट आपका है वेक्टर एंड पेस्ट, जो आपकी सातवीं यूनिट है, उसका नाम है वेक्टर और पेस्ट। इसमें हमको life cycle and their control of pest, pest में gundhi bug का हमको पढ़ना है, फिर हमको शुगर केन लीफ हॉपर का पढ़ना है, रोडेंट्स का पढ़ना है, टर्माइट्स का पढ़ना है, मॉस्किटो का एंड डियर कंट्रोल, और इनका कंट्रोल भी पढ़ना है। फिर आपका जो सतवां यूनिट है वो है इकोनॉमिक जूलॉजी। इकोनॉमिक जूलॉजी में आपको एनिमल ब्रीडिंग एंड कल्चर में एक्वाकल्चर पढ़ना है, पीसी कल्चर पढ़ना है, पोल्ट्री पढ़ना है, ठीक। और पार्ट टू में आपको सेरीकल्चर पढ़ना है, लैक कल्चर पढ़ना है, एपीकल्चर, एपीकल्चर पढ़ना है, लैक कल्चर पढ़ना है, वर्मी कल्चर। तो ये इस सिलेबस की बात हो गई। अब मेरे पास एक और सिलेबस है, आपको उसको दिखाते हैं। देखो बच्चों, एक और सिलेबस है जो है, देखिए ये है ना, ये जो सिलेबस है देखिए ये भी फिफ्थ सेमेस्टर का सिलेबस है। इसमें देख रहे हैं आप लोग जो आपको पढ़ना है, ये देखिए, ये देखिए प्रोटोजोआ से सिलेंट्रेटा ये पहले यूनिट में है। इनमें क्या पढ़ना, पढ़ना है, प्रोटोजोआ में पैरामीशियम को बस पढ़ना है, लेकिन उस सिलेबस में पैरामीशियम भी था, युगलिना भी था, मोनोसिस्टिस भी था, ठीक। इसमें पैरामीशियम के बस आपको मॉर्फोलॉजी पढ़ना है और इसमें रिप्रोडक्शन पढ़ना है, फिजियोलॉजी नहीं पढ़ना है। अगला पोरीफेरा में आपको साइकान पढ़ना है, तो साइकान ठीक है, इसके, इसमें बस कैनाल सिस्टम दिया है पढ़ने के लिए और कुछ नहीं पढ़ने के लिए दिया है, लेकिन हम लोगों ने डिटेल पढ़ा है। फिर आपको सिलेंट्रेटा में ओबिलिया का मॉर्फोलॉजी और रिप्रोडक्शन पढ़ना था, लेकिन हम लोगों ने ओबिलिया और आरेलिया दोनों पढ़ा है, ठीक। नेक्स्ट यूनिट जो सेकंड है उसमें आपका है टीनोफोरा से निमेटोहेलमिन्थीस तक। इसमें इनका salient feature, outline of classification पढ़ना है, ठीक। उसके बाद टीनोफोरा का साइलेंट फीचर तो ठीक है, हमने साइलेंट फीचर पढ़ा और क्लासिफिकेशन भी पढ़ लिया है। फिर उसके बाद प्लेटी हेलमिन्थीस के बारे में हमने टीनिया सोलियम इसमें पढ़ना था, हम लोगों ने टीनिया सोलियम और फैसियोला दोनों के बारे में पढ़ा है। निमेटोहेलमिन्थीस में आपको यहाँ पे एस्केरिस पढ़ना था, लेकिन हमने उस सिलेबस में देखा था उसमें एनसाइलोस्टोमा दिया था, वो हमने यहाँ पढ़ लिया है। बाद में अगर हम देखेंगे आपको न-, अगर एनसाइलोस्टोमा पढ़ाना होगा, सॉरी एस्केरिस पढ़ाना होगा आपको, मैं एस्केरिस का एक लेक्चर ले लूंगी, फिर से इसको पढ़ा दूंगी एस्केरिस का, ठीक। एनलिडा में देखिए आपको बस हिरोडिनेरिया पढ़ना था, इसका मॉर्फोलॉजी और रिप्रोडक्शन, आपको निरीज नहीं पढ़ना था इस सिलेबस के अकॉर्डिंग। और जो आर्थ्रोपोडा है इसमें आपको प्राण पढ़ना था, प्राण का morphology, appendages, nervous system, reproduction हमने पढ़ा है, ठीक। इनमें लैमिडेंस नहीं है। मोलस्का में देखिए आपको साइलेंट फीचर, इनका आउटलाइन ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ना है। इसके बाद माइलो-, मोलस्का में जो जीनस है आपको उसमें पाइला के बारे में पढ़ना है, तो हमने पाइला के बारे में पूरा पढ़ लिया जो इसमें दिया था। फिर इकाइनोडर्मेटा में आपने पेंटासिरास की मॉर्फोलॉजी और वाटर वास्कुलर सिस्टम के बारे में पढ़ना है, ठीक है। ये तो हो गया आपका पांच यूनिट तक। अब छठवें यूनिट में यहाँ पता है क्या दिया है, यहाँ पे दिया है vectors and pests. यहाँ पे पैरासिटोलॉजी नहीं है और हमको एक प्रकार से पता है ये सिलेबस सही भी लगता है, क्योंकि इस सिलेबस के नीचे आप देखेंगे यहाँ पे ये सब सिग्नेचर वगैरह है, ठीक। ये ऐसा लग रहा है ऑथराइज सिलेबस है ये, ठीक। और देखिए इसके बाद यहाँ पैरासिटोलॉजी नहीं है, वेक्टर और पेस्ट से क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें वेक्टर पेस्ट में देखिए इसमें gundhi bug है, शुगर केन लीफ हॉपर है, रोडेंट है, टर्माइट है, मॉस्किटो है, इतना इसमें पढ़ना है। और इकोनॉमिक जूलॉजी में एनिमल ब्रीडिंग एंड कल्चर में पहला है यहाँ पे pisciculture, फिर sericulture, apiculture, lac culture, vermiculture. आपका इतना दो टॉपिक यहाँ पे इतना अब आपको पढ़ना है। इस सिलेबस के अनुसार आपको अब इतना पढ़ना है। इस सिलेबस में पैरासिटोलॉजी नहीं दिया। वैसे पैरासिटोलॉजी जब आपने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ लिया है फिर पैरासिटोलॉजी देने का कोई मतलब नहीं निकलता है। देखते हैं पैरासिटोलॉजी को हम लोग बाद में पढ़ लेंगे ना, पहले हम लोग vectors and pests और इकोनॉमिक जूलॉजी ये सब पढ़ते हैं, ठीक। तो आपको समझ में आ गया हम क्या करना चाहते हैं। हम यही करना चाहते हैं कि इस सिलेबस में पैरासिटोलॉजी नहीं दिया है तो अभी हम पैरासिटोलॉजी पे फोकस नहीं करेंगे, क्योंकि हमको लग रहा है यही अथराइज सिलेबस है। अगर किसी के पास, अ, अथराइज कोई सिलेबस हो तो व्हाट्सएप पे भेज दीजिए, ठीक, हम देख लेंगे, ठीक है। तो हम पहले आप, आज आपके साथ पढ़ेंगे जो हमको पढ़ना है आज टॉपिक, ये मेरा यूनिट सिक्स का है vectors and pests. इसमें हम पढ़ेंगे पहला life cycle and their control of gundhi bug. पहले हम पढ़ेंगे gundhi bug के बारे में, ठीक। पहली ये है पेस्ट जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, ओके। देखिए बच्चा, किसी भी पेस्ट को हम आपके साथ पढ़ेंगे, पता है क्या देखेंगे, पहले उसका क्लासिफिकेशन देखेंगे, थोड़ा बहुत उसका आ, मतलब एक्सटर्नल फीचर तो नहीं देखना है, बट ऐसे ही अगर मैं कोई आइडेंटिफिकेशन के लिए करेक्टर बता दूंगी तो बता दूंगी। Then after हम लोग लाइफ साइकिल देखेंगे, फिर उसका कंट्रोल देखेंगे, ठीक है। तो आपके बुक में मतलब जो सिलेबस में पढ़ना है बस लाइफ साइकिल था, उसका कंट्रोल था, ठीक है। तो थोड़ा बहुत जो एक्स्ट्रा चीज़ें हम पढ़ाएंगे आप लोग उसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और पहला हम लोग देखेंगे, पहला है राइस बग, इसी को बोलते हैं gundhi bug, जिसका जूलॉजिकल नेम है लेप्टोकोरिसा। क्या है बच्चा? लेप्टोकोरिसा। तो देखिए आप लोग, पहला पेस्ट है राइस बग, ठीक, जिसको बोलते हैं gundhi bug भी बोलते हैं, राइस बग भी बोलते हैं। तो ये जो है इसका, ये देखिए यहाँ पे हमने मेंशन किया है हमको क्या क्या पढ़ना है इस gundhi bug या फिर राइस के बग के बारे में। हमको देखिए इसका हम क्लासिफिकेशन पहले पढ़ेंगे, फिर डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे ना, कहाँ कहाँ ये पाया जाता है। उसके बाद हम लोग life cycle, disease and control, उसका डिटेल में हम इतने चीज़ के बारे में स्टडी करेंगे। ये आपका देखिए प्यारा सा gundhi bug है, लेकिन चावल की फसल को बहुत ही ज़्यादा नुकसान करता है, ठीक, ये आप लोगों ने देखा होगा, ओके बच्चा। तो आइए देखते हैं हम लोग gundhi bug का, ये जो राइस बग या gundhi bug है, इसका कैरेक्टर, कैरेक्टर देखिए इसका, सॉरी क्लासिफिकेशन देखिए। फाइलम इसका क्या है? आर्थ्रोपोडा। ये कीड़े इंसेक्ट जो है वो आर्थ्रोपोडा से बिलोंग ही करते हैं, तो इसका फाइलम है आर्थ्रोपोडा। क्लास है इंसेक्टा, क्या है? इंसेक्टा या फिर हेक्सापोडा। ऑर्डर इनका है हेमिप्टेरा, ये हेमिप्टेरा के ऑर्डर के हैं। फैमिली इनकी है कोरिडी, क्या है फैमिली? कोरिडी। जीनस क्या है? लेप्टोकोरिसा, इसका जीनस क्या है? लेप्टोकोरिसा। एंड स्पीसीज है वेरिकॉर्निस, क्या है? वेरिकॉर्निस। तो आपको जो gundhi bug के बारे में पढ़ना है लेप्टोकोरिसा वेरिकॉर्निस, ठीक है। तो बच्चा अगर आपके एग्जाम में आ गया gundhi bug के बारे में या किसी भी पेस्ट के बारे में लिखना होगा, सर्वप्रथम आप लोग उस, उसका नाम लिखेंगे, फिर क्लासिफिकेशन करेंगे, फिर उसका आइडेंटिफिकेशन लिखेंगे ना, उसके बाद लाइफ साइकिल, फिर प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। इतने में आपको वो खत्म होना चाहिए। अगर शॉर्ट में है तो कितने वर्ड में लिखना होता है? ढाई सौ वर्ड में, और लॉन्ग है तो फाइव हंड्रेड वर्ड में लिखना है, ठीक है। लॉन्ग रहेगा तो बहुत डिटेल में लिखना होगा, शॉर्ट अगर शॉर्ट रहेगा तो एक पेज में हो जाएगा फिगर और दूसरे पेज में लिख देंगे थोड़ा थोड़ा उसके बारे में, ठीक है। ये आपका देखिए gundhi bug, ये हेक्सापोडा का मेंबर है या इंसेक्टा का मेंबर है, तो उसका पिकुलियर करेक्टर होगा थ्री पेयर ऑफ लेग। क्या है? थ्री पेयर ऑफ इनके पास लेग होगा।
ये इनका मैक्सिली वगैरह होगा, ठीक, ये इनकी कंपाउंड आई है। तो हमको यहाँ एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी नहीं पढ़ना। अगर एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी हम पढ़ने लगे और इनकी फिजियोलॉजी पढ़ने लगे तो हमको, हम तो पढ़ चुके हैं, ठीक। तो देखिए इनका डिस्ट्रीब्यूशन है, कहाँ कहाँ है ये, कहाँ कहाँ डिजीज काज करते हैं, ठीक। इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन है थ्रू आउट इंडिया है, पूरे भारत में ये पाए जाते हैं। But is more prevalent in Bengal. सबसे ज़्यादा ये कहाँ पाए जाते हैं? बंगाल में, बिहार में, उत्तर प्रदेश में and south, southern east state. जो साउथ के स्टेट हैं वहाँ पे, उत्तर प्रदेश में, बंगाल में, बिहार में ये ज़्यादातर रूप से पाए जाते हैं। यूँ तो देखेंगे आप वर्ल्ड वाइड है, पूरे विश्व, सॉरी पूरे इंडिया में, थ्रू आउट इंडिया प्रेजेंट है, लेकिन मेनली ये कहाँ पाए जाते हैं? बंगाल में, बिहार में, यूपी में एंड साउदर्न स्टेट, जो साउथ के स्टेट है वहाँ पे, ठीक। Commonly called as gundhi bug या गंधी कीड़ा, इसको क्या बोलते हैं? जो राइस बग है इसको gundhi bug या गंधी कीड़ा कहते हैं, ठीक। अब देखते हैं हम लोग इसका होस्ट प्लांट, ये किस प्लांट पे ये बीमारी काज करता है, ठीक। इसका होस्ट प्लांट है पैडी, मेज, ज्वार, शुगर केन, लेकिन मेन इसका नाम दे दिए हैं पैडी से gundhi bug, ठीक है, gundhi bug या राइस बग। तो ये किसको किसको इन्फेक्ट कर सकता है? ये पैडी को भी इन्फेक्ट कर सकता है, मेज को भी इन्फेक्ट कर सकता है, ज्वार को भी, और शुगर केन मतलब ये गन्ने को भी इन्फेक्ट कर सकता है, ठीक। अब इस देखते हैं इस पेस्ट जो है शुगर केन लीफ हॉपर ना, sorry sugar cane leaf hopper नहीं, ये gundhi bug है जो, इसका अपीयरेंस कैसा है ना, बाहर बाहर उसे देखने से कैसा लगता है। तो एडल्ट है सिलेंडर, सिलेंड्रल होता है ना, और लगभग ये twenty centimetre, twenty millimetre long होता है। ग्रीस ब्राउन इन कलर, ये ग्रीनिश ब्राउन कलर का होता है। It emits strong foul smell, ये गंदा सा स्मेल इमिट करता है, छोड़ता रहता है। Hence it is called gundhi bug, इसीलिए गंदा स्मेल छोड़ता रहता है, इसीलिए इसको बोलते हैं gundhi bug. क्या बोलते हैं बच्चों? Gundhi bug. इसके पास लेग होगा, थ्री पेयर लॉन्ग लेग होगा, फोर ज्वाइंटेड एंटीनी होंगे और थ्री ज्वाइंटेड टार्साई होंगे, ठीक बच्चा। तो इतना स्ट्रक्चर इस पेस्ट के बारे में, इस पेस्ट के पास होगा। इसी से इनका हम लोग डायग्नोसिस करेंगे कि भैया यही पेस्ट ये है। अब आप लोग देखिए इसका लाइफ साइकिल, क्या देखेंगे? Life cycle. तो लाइफ साइकिल इनका देखिए लार्वा, निम्फ ऐसे ऐसे होगा, ठीक। तो देखिए जो इनका एडल्ट है, देखिए किसी का लाइफ साइकिल हम लोग पढ़ने के लिए कहाँ से स्टार्ट करेंगे? एक से स्टार्ट करेंगे। मेल, मेल और फीमेल के बीच कॉपुलेशन हुआ और उसने एक दे दिया। अब एक से हम लोग स्टार्ट करेंगे, एक से फिर एडल्ट तक बनाएंगे, ओके। तो देखिए पहले एक से हम लोग स्टार्ट यहाँ करेंगे। तो इनका जो लाइफ साइकिल है कंप्लीट होता है थ्री स्टेज में, एग, निम्फ एंड एडल्ट। इसमें क्या क्या स्टेज है? एग है, निम्फ है और एडल्ट है।
तो देखिए they reproduce throughout the year, ये साल भर किसी भी सीजन में रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि ये बस जनवरी में रिप्रोडक्शन करेंगे या फिर नवंबर में करेंगे, ऐसा कोई कुछ बात नहीं है, ये हर सीजन में रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। ठीक, they reproduce throughout the year on grasses and other green vegetables on which they live. ये कहाँ पे रिप्रोडक्शन करते हैं? ग्रास पे भी रिप्रोडक्शन कर सकते हैं या फिर ग्रीन वेजिटेबल पे जहाँ पे ये रहते हैं, ठीक, या फिर राइस वाइस वाले पे उस पे हो जाएगा। Male are capable of mating shortly after emergence. Male जब ये एक से निकलता है मेल ना, हैचिंग जब हो जाती है, एक से हैचिंग हो जाएगा, एक का ये कवरिंग टूट जाएगा तो मेल निकल जाएगा। तो मेल निकलने के बाद ही से कुछ टाइम, निकलने के कुछ टाइम बाद ही कॉपुलेशन करने के लिए रेडी हो जाता है, मैटिंग करने के लिए रेडी हो जाता है। ठीक, यही इसमें कहा गया है। अब देखिए आप लोग नेक्स्ट देखिए, पहले हम लोग इसका देखते हैं एग। एग इसका कैसा है? The female lay twenty to thirty eggs in row along the midrib on the lower surface of leaf blade. देखिए लीफ, लीफ जैसे एक लीफ होगी, इसमें देखिए ऐसे स्ट्रक्चर होता है ना, ये होता है लीफ बेस, जहाँ लीफ बेस जहाँ से ये प्लांट से लगी होगी, ये लीफ बेस है, ये पेटियोल है, ये है लैमिना। लैमिना में ऐसे मिडरिब होगा ना, मिडरिब होगा, तो इस मिडरिब के चार तरफ ये अपने एग को देता है, ऐसे मिडरिब के चार तरफ ये अपने एग को ऐसे देता है। कितने एग होते हैं एक बार में? चौबीस से तीस एग, और ये रो में ऐसे प्रेजेंट होते हैं। ठीक, यही ये कहा गया है कि the female lay twenty four to thirty eggs in row, row में along the midrib on upper surface of leaf blade. देखिए लीफ का एक डोर्सल सरफेस होता है, एक वेंट्रल सरफेस होता है। जो इसका डोर्सल सरफेस होता है उस पर ये ले ए करते हैं, एक ले करते हैं। ठीक है, egg remain fixed over the leaf surface by gummy substance secreted by them. ये एग को इस लीफ पे ग्लूड कर देते हैं, ग्लूड मतलब चिपका देते हैं। किस, किससे? ये खुद गमी, गमी सबस्टेंस मतलब गोद लाइक सबस्टेंस सिक्रेट करके उसको लीफ से चिपका देंगे। इनका इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है? छः से सात दिन के लिए होता है। अब एक में इंक्यूबेशन होगा, ठीक, हैचिंग जिसको बोलते इंक्यूबेशन होगा, ठीक, इंक्यूबेशन पीरियड में कितना है? छः से सात दिन। निम्फ अगला है, इनका एक के बारे में हम लोग देख लिए। अब देखिए nymph, nymphs start feeding throughout sucking three to four hour after emergence. जब एक में हैचिंग हो जाएगा उससे जो निकलेगा उसे बोलेंगे निम्फ। तो निम्फ निकलने के तीन से चार घंटे बाद ही खा, खाना शुरू कर देगा। ठीक है, क्या वो खाएगा? लीफ को खाएगा ना, जिस लीफ पे, राइस के लीफ पे होगा वो, उसको लीफ को खाना शुरू कर देगा। ठीक, Nymph start feeding throughout sucking 3 to 4 hour after emergence. Nymph, nymphal duration 25 to 30 days. Nymph का लाइफ साइकिल कितना होती है? तीस, पच्चीस से 30 दिन। अब इसके बाद क्या होगा, निम्फ कन्वर्ट हो जाएगा एडल्ट में। जब खूब खा पी लेगा, अपना ग्रोथ तो अच्छे से कर लेगा, तो कैसे किसमें कन्वर्ट होगा, एडल्ट में। Nymph mature to adult along the wing with wings. जब निम्फ में विंग नहीं होता है, जब वो एडल्ट में मैच्योर हो जाएगा वहां पे विंग हो जाएगा। Life span of adult is thirty five to thirty to thirty five. इस एडल्ट की लाइफ साइकिल कितने दिन होती है, 30 से 35 दिन, ठीक है। उसके बाद देखिए इनकी जो पूरी लाइफ साइकिल है वो कम से कम 4 से 5 वीक में कंप्लीट होती है। और यहाँ पे 4 से 5 जनरेशन एक ही लगभग 4 से 5 वीक में लाइफ साइकिल अपनी कंप्लीट कर ली है, तो 4 से 5 जनरेशन एक ईयर में इनकी कंप्लीट हो जाती है, ठीक है। लगभग कितना हुआ, 5 वीक डेढ़ महीने ले लीजिए, तो आप 12 महीने से भाग लीजिए, कम से कम इनका, अ, 7-8 जनरेशन तो प्रा-, पार ही हो जाएगा। 2 महीने का लेंगे तो 5-6 जनरेशन, 6 जनरेशन पास ही हो जाएगा एक ईयर में, ठीक। ये इनके लाइफ साइकिल को डायग्रामेटिक दिखाया गया है। देखिए ये एडल्ट मेल और फीमेल है, ये, ये लोग कॉपुलेशन करेंगे तो 3 से 5 दिन में एक ले करने लगेगी फीमेल ना, एक ले करेगी, ये 1 से 5-7 दिन में निम्फ निकलेगा हैचिंग के बाद, फिर निम्फ लगभग 20 दिन में एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। ये, ये लाइफ साइकिल, ठीक, life cycle of Leptocorisa varicornis. Okay बच्चा, ये इनका लाइफ साइकिल का डायग्राम बनाया गया है। ये एक है, एक से निम्फ निकला, निम्फ यंग स्टेज है इसका, लेटर स्टेज है, फिर ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक। अब इनका देखिए नेचर ऑफ डैमेज, ये कैसे राइस को या फिर जिस प्लांट पे ये ग्रो करते हैं वो राइस को कैसे ये डैमेज करते हैं। एक्टिव इंसेक्ट लॉन्ग लेग्ड, जो एक्टिव इंसेक्ट होगा ना, जो बहुत ही एक्टिव होगा उसका लेग लंबा होगा। Adult measures about inch in centimetre, जो इसका एडल्ट हो लगभग इंच में ही, इंच में इनका लेंथ होगा। Infect paddy plant when come to flower, जब पैडी में फ्लावर में, धान में फ्लावरिंग होती है उसी टाइम ये पैडी फ्लावर को इन्फेक्ट करते हैं। Okay, sucking mouth part are use to suck, इनका माउथ पार्ट होता है सकिंग टाइप ना, तो ये क्या करते हैं, suck out milk from grain which soon shrivel. ये क्या करते हैं, जो नया नया अभी फ्लावरिंग हुई है उसमें नया नया ग्रेन बैठ रहा है ना, राइस उसमें बैठ, धान बैठ रहा है, तो क्या करेंगे उस धान में जो उसका लिक्विड पोर्शन रहेगा, वो धान का जो रहेगा उसको ये सक कर देते हैं ना। सक कर देंगे तो बस उसका वो कवरिंग बचेगा, जो एक्स्ट्रा है ना, धान में कुछ रहे नहीं, वही बंजा धान हो जाएगा, उसमें कुछ नहीं रहेगा, ठीक है। It cause five to twenty five percent loss, ये लगभग पच्चीस से पाँच से पच्चीस परसेंट तक लॉस कर सकते हैं ना। एक कुंटल होना है तो 75 किलो होगा। ओके बच्चा, ये जब फ्लावरिंग स्टेज रहती है तभी ये धान पे इन्फेक्ट करके धान का जो वो रहता है ना उसको सक कर लेते हैं। अब देखिए इनका इको बिहेवियर, इको बिहेवियर क्या है। The pest population is maximum from September to October. इनका मैक्सिमम जानते हैं जब धान का ग्रोथ होगा तभी ना ये मैक्सिमम ही होंगे, तो ये लगभग सितंबर से अक्टूबर तक ये बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक। The pest population decline in winter, during that time pest hibernate in the grasses. Winter time में ये अपना पॉपुलेशन कम कर लेते हैं और ये हिबरेशन में चले जाते हैं। हिबरेशन मतलब विंटर स्लीप। विंटर स्लीप में ये किसी ग्राउंड के नीचे चले जाएंगे, अपने आप को इनएक्टिव कर लेंगे। एस्टिवेशन मतलब समर स्लीप, मैंने पहले में बताया था, ठीक। अब देखते हैं हम लोग इसका प्रिवेंशन और कंट्रोल। इस gundhi bug से राइस की क्रॉप को बचाने के लिए हमको क्या-क्या कंट्रोल मेजर करना चाहिए ये इसमें पढ़ेंगे। पहला देखेंगे हम लोग फिजिकल कंट्रोल। फिजिकली रूप से क्या-क्या हम लोग प्रोसेस अपना सकते हैं ताकि gundhi bug से हमारे राइस को छुटकारा मिल सके। पहले हमको क्या करना होगा, एक बियरिंग लीव्स जो है, जो जिस लीव्स पे ये एक दिया है ना वो दिख, दिख जाएगा आपको, उसको क्या करेंगे, उसको तोड़ लें और जला दें, ठीक है। Adult should be captured throughout light traps and destroy. Adult को आग जला के पकड़ना चाहिए ना, लाइट के द्वारा पकड़ना चाहिए और इनको डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए, मार देना चाहिए, ठीक है। केमिकल फिजिकल कंट्रोल में तो क्या करना होगा, इसको, इसको जो लीफ पे जो कभी अंडा दी है, ये एक दी है, उसको आप डिस्ट्रॉय कर दीजिए और एडल्ट को लाइफ के द्वारा ट्रैप कर लीजिए और उसको डिस्ट्रॉय कर दीजिए। आप केमिकल कंट्रोल, केमिकल कंट्रोल में आप क्या करेंगे, केमिकल कंट्रोल में केमिकल का छिड़काव करेंगे। तो डस्टिंग विद 25% BSc, जो बेंजीन हेक्साक्लोराइड है, BSc है, उस फ्लावरिंग से पहले इसको डस्ट कर देना चाहिए धान के क्रॉप पे। धान के क्रॉप में फ्लावरिंग होने से पहले जो उनका फ्लावर आता है ना, उस, उससे पहले आपको 25% बेंजीन, मतलब 100% वाटर, अगर 100 एम एल वाटर है उसमें 25 एम एल BHC डाल देंगे, ठीक है। तो 100 एम एल वाटर में या 100 लीटर वाटर में पच्चीस, 25 लीटर BSc डाल के वहाँ पे छिड़काव कर देंगे। और देखिए as chemical control application आप two percent, two point five percent aldrin और 5% chlordane and 5 to 10% benzene should be done. Chemical control में आप और क्या कर सकते हैं, आपको 2.5% एल्ड्रिन छिड़कना चाहिए, 5% क्लोरोड्रेन और फाइव या फिर 5 टू 10% BSc छिड़कना चाहिए। इनका मिक्सचर आप छिड़क से इनको gundhi bug को आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये क्या करेगा, gundhi bug को मार देगा, डिस्ट्रॉय कर देगा। तो अगला दो हमारा हो गया फिजिकल कंट्रोल, केमिकल कंट्रोल। अब देखिए हम लोग देखते हैं बायोलॉ-, बायोलॉजिकल कंट्रोल। अब देखेंगे कौन सा, बायोलॉजिकल कंट्रोल।
बायोलॉजिकल कंट्रोल से पहले आप देखिए mechanical control method. Mechanical control method में देखते हैं कैसे हम लोग मैकेनिकली इनको कंट्रोल करते हैं। Collection of the bug with a hand, क्या करेंगे मैकेनिकल रूप से हम लोग हाथ से बग को कंट्रोल कर लेंगे। हैंड नेट, हैंड नेट लेके उसमें बग को पकड़ लेंगे और उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे इन यूजफुल मैकेनिकल मेथड, और उनको हम लोग डिस्ट्रॉय कर देंगे। बायोलॉजिकल कंट्रोल में, बायोलॉजिकल कंट्रोल में आपको जो सिसेंडेलेक्सी पंक्टाटा है ये पेन पेंटाट्यूमिड प्रे, जो ये, ये है बहुत ही टफ नाम है ना, सिसेंडल एक्सिस पंक्टाटा ये है, और ये है पेंटाट्यूमिड, ये इसको प्रे करता है, मतलब इसको खा जाता है gundhi bug को। Upon the nymph and adult of Leptocoris, जो ये gundhi bug है ना इसके, इसके ऊपर ये प्रे, इसको प्रे खा जाता है, पकड़ के खा जाता है, ठीक। तो बायोलॉजिकल रूप से इसको कंट्रोल करने के लिए ये जो है ये धान के क्रॉप को नुकसान नहीं करेगा, इसको धान के क्रॉप पे छोड़ दीजिए तो ये gundhi bug को खा जाएगा, ठीक। कल्चर मेथड में, कल्चर, कल्चरल मेथड अगला है। कल्चरल मेथड में हम क्या करेंगे, as the bugs feed and breed, जब बग्स में फीडिंग, फीड करता है या फिर ब्रीडिंग करता है, and various type of grasses, आपको पता है ये बग, अम, इसको राइस को छोड़ के भी कभी-कभी शुगर पेन केन पे या फिर ग्रासेस पे ये इन्फेक्शन कर सकता है, उनको डिस्ट्रॉय कर सकता है। तो क्या करेंगे, as the bugs feeds and breed on various type of grasses specially during this off season, जब इसका ऑफ सीजन है, अक-, सितंबर से अक्टूबर वाला सीजन नहीं है, तब, तब क्या करेंगे हम लोग, रिमूवल ऑफ ग्रासेस, उस ग्रास पर जिस ग्रास पे ग्रो कर रहा है या फिर एग लेइंग किया है उस ग्रास को हटा देंगे from the field and field, field burn help in reducing the, इनको फील्ड से हटा देंगे और जिस ग्रास पे ये ग्रो कर रहा है ना वहाँ पे ग्रास को हटा देंगे और उसको बर्न भी कर देंगे, ठीक है, यहाँ बर्न कर लीजिए, जला देंगे। और help in reducing the pest population, ये क्या करेगा, पेस्ट पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में मदद करेगा। दूसरा क्या करेंगे, daring, draining out the water from infested field from this to four day is also helpful, इसको वाटर से भिगो दें या फिर फील्ड को, ठीक है, इन्फेस्टेड फील्ड को वाटर से भिगो दें। तो इतना आपका gundhi bug का बारे में था। हमने gundhi bug का पहले क्लासिफिकेशन पढ़ा, फिर हम लोगों ने इसका आइडेंटिफिकेशन किया ना, इसका होस्ट प्लांट क्या है, किस प्लांट पे इन्फेक्शन कर सकता है, फिर अपीयरेंस कैसा है, फिर हम लोगों ने लाइफ साइकिल पढ़ा है। लाइफ साइकिल में इनका एक था निम्फ था और एडल्ट था। देन आफ्टर आपने क्या पढ़ा है, ये लाइफ साइकिल का डायमेट्रिक रिप्रेजेंटेशन है। फिर आपने पढ़ा है इसका नेचर ऑफ डैमेज, ये कैसे डैमेज कर रहा है। फिर आपने पढ़ा है इनका इको बिहेवियर, फिर control, prevention and control. Prevention and control में आपको physical control, chemical control, mechanical, biological और कल्चरल मेथड का हम बारे में हमने बताया अच्छे से, ठीक है। तो that's all about gundhi bug Leptochrysa, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग देखेंगे और कौन सा हमको बग पढ़ना है। तो आप लोग gundhi bug को अच्छे से तैयार कर लीजिए। देखिए कोई ना कोई पेस्ट आपके एग्जाम में जरूर आएगा, ये तो फिक्स है हंड्रेड परसेंट। तो इसमें क्या पढ़ना है आपको, देखिए आप चाहेंगे ना तो किसी भी बग के बारे में लिख सकते हैं, अपना दिमाग लगाएंगे तो। पहले इसका आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन नहीं लिखेंगे तब भी, अब देखिए इंसेक्टा से है तो आप बोल देंगे यहाँ पे सिक्स पेयर लेग होगा, मैंडिबल होगा, मैक्सिला होगा। जो हमने इंसेक्टा का क्लासिफिकेशन बताया ना आर्थ्रोपोडा में, आपको इंसेक्ट के बारे में जो लिखवाया है ना, वही सब करेक्टर आप लिख देंगे, हो जाएगा खत्म। आप बस जानते रहिए किस प्लांट को ये इन्फेक्ट कर रहा है, ठीक है, ये जानते रहिए। और आप इसके लाइफ साइकिल के बारे में लिख दीजिए थोड़ा थोड़ा। लाइफ साइकिल कैसे लिखेंगे, सब में एक होगा, निम्फ होगा, एडल्ट होगा, ठीक है, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा लिख देंगे। फिर उसके बाद कंट्रोल, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल में आप पहले डाल दीजिए, जैसे chemical control, physical control, biological control, ऐसे डाल के आप लिख सकते हैं, ठीक है। केमिकल कंट्रोल लगभग बेंजीन हेक्साक्लोराइड बी एस सी सब में छिड़का जाएगा, ठीक। फिजिकल में क्या करेंगे, किसी इंसेक्ट को बर्न कर देंगे, जला देंगे या फिर डिस्ट्रॉय कर देंगे, पकड़ के लीफ को हटा देंगे। ऐसे ही जो सब प्रोसेस किया गया ये लगभग हर पेस्ट में आपको कॉमन दिखेगा, ठीक। तो थैंक यू सो मच बच्चों, that's all about gundhi bug Leptochrysa varicornis ना, वेरिकॉर्निस। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट बग के साथ, ठीक है।